बॉलीवुड में आजकल जो कॉमेडी फिल्में बनती हैं वो अक्सर ऐसी होती हैं जिन्हें देखने के लिए आपको अपना दिमाग घर पर रखकर जाना पड़ता है, क्योंकि फिल्म देखते वक्त अगर आप लॉजिक लगाने लगेंगे तो फिल्म देखने का मज़ा ख़राब हो जाएगा। विकी कौशल की फिल्म bad newz भी कुछ ऐसी ही है। नमस्कार, मैं हूं Jyoti Jaiswal और jansatta पर आप देख रहे हैं फिल्म bad newz का Movie Review. Bad newz से पहले आपने good newz फिल्म देखी होगी, जिसमें स्पर्म चेंज हो जाने की वजह से दो औरतें एक दूसरे के पति के बच्चे के साथ प्रेग्नेंट हो जाती हैं। लेकिन bad newz का कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग है। इसमें दिखाया गया है कि एक ही लड़की दो आदमी के बच्चे के साथ प्रेग्नेंट हो जाती है। ये आपको अटपटा लग सकता है, लेकिन ऐसा रियल में हो चुका है। इसके बाद फिल्म में क्या ट्विस्ट आते हैं और उसके साथ क्या कॉमेडी होती है, इसके लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म की शुरुआत ठीक होती है, धीरे-धीरे ये फिल्म अपना पेस पकड़ती है। बीच में कई जगह ये फिल्म उबाऊ लगेगी, लेकिन धीरे-धीरे आप इस फिल्म से खुद को कनेक्ट करने लगेंगे। सेकंड हाफ आते आते आपको ये फिल्म अच्छी लगने लगेगी। इस फिल्म में बीच-बीच में कई कॉमेडी सीन आते हैं जहां आपको खूब हंसी आएगी। vicky kaushal अपने चार्म से आपको सीट से बांधे रखेंगे। 2 घंटे 22 मिनट की यह फिल्म है जिसे एडिटिंग की ज़रूरत थी। ये फिल्म 2 घंटे में ख़त्म की जा सकती थी। फिल्म का निर्देशन किया है आनंद तिवारी ने। इससे पहले उन्होंने अक्षय कुमार वाले good newz का भी निर्देशन किया था। Bad newz की कहानी ज़रूर फीकी है, मगर एक्टिंग दमदार है। vicky kaushal हो, ammy virk हो या फिर tripti dimri, सभी ने कमाल का काम किया है। vicky kaushal ने अखिल चड्ढा, tripti dimri ने सलोनी बग्गा और ammy virk ने गुरबीर का रोल प्ले किया है। तीनों अच्छे एक्टर्स हैं और अपना रोल बखूबी निभाया है। फिल्म की कहानी इन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है और तीनों कलाकारों को बराबर स्पेस मिला है। विक्की दिल्ली के पंजाबी लड़के के किरदार में खूब जमते हैं, उनकी एक्टिंग ज़बरदस्त है। वो फिल्म में खूब हंसाते हैं। वहीं एनिमल में काम करने के बाद tripti dimri की छवि बोल्ड एक्ट्रेस वाली हो गई है, जिसका इस्तेमाल फिल्म के कुछ सीन्स में किया गया है। हालांकि कई सीन सेंसर बोर्ड ने काट दिए हैं। वहीं ammy virk की बात करें तो उन्होंने अपने अभिनय से दर्शकों का दिल जीत लिया है। उनका किरदार भी खूब हंसाता है। इनके अलावा फिल्म में 3 एक्ट्रेसेस भी हैं जिनके कैमियो आपको सरप्राइज देने वाले हैं। अब बात करते हैं फिल्म के गाने और म्यूजिक की। Bad newz में पंजाबी बीट्स पर अच्छा काम किया गया है। कहानी की शुरुआत भी पंजाबी गाने से ही होती है। इसके बाद मूवी में कुछ 90 के दशक के गानों का तड़का भी है। ये गाने पहले ही रिलीज़ किए जा चुके हैं। गाने तो दर्शकों को पसंद नहीं आए, लेकिन फिल्म देखते वक्त आपको ये गाने अच्छे लगेंगे। तो अब सवाल ये है कि ये फिल्म देखी जानी चाहिए या फिर नहीं। तो इसका सीधा सिंपल आंसर है कि अगर आप दिमाग लगाकर ये फिल्म देखेंगे तो आपको मज़ा नहीं आएगा, लेकिन बिना लॉजिक के ये फिल्म एंजॉय करेंगे तो आपको खूब मज़ा आएगा और फिल्म फुल पैसा वसूल लगेगी।
तो अपनी फैमिली के साथ इस वीकेंड पर आप यह फिल्म देख सकते हैं। जनसत्ता के लिए इस रिव्यू को लिखा है राहुल यादव ने और फिल्म को दिए हैं दो स्टार। बॉलीवुड से जुड़ी अन्य खबरों के लिए पढ़ते और देखते रहिए जनसत्ता।